सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक हैं और या फिर से आपका स्वागत है हमारे अपने चैनल NB Commerce hub में। दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Stock Split के बारे में। काफ़ी स्टूडेंट इसके बारे में डिस्कस करने को बोल भी रहे थे और इसके अलावा पेड स्टूडेंट के ग्रुप में हमारे बेसिकली ये चीज़ ऑलरेडी मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन की हुई है, तो दोबारा से आपके लिए रिकैप यहाँ पे कर देते हैं। इसको रिविजन के तौर पे आप लोग ले सकते हैं और जिसने अभी तक नहीं पढ़ा वो लोग सीरियसली इस वीडियो को देखें तो आपके कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। और एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं यूके पीएससी असिस्टेंट अकाउंटेंट की अभी, तो जो कि अप्रैल में आपका एग्जाम होने वाला है, तो उसके लिए फुल क्रैश कोर्स हमारे पास में अवेलेबल है, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी eight three nine four nine four eight one three seven पे, राइट। ये जो व्हाट्सअप नंबर है इस पर आप क्वेरीज कर सकते हैं, अपनी रिक्वायरमेंट लिख के आप भेज सकते हैं, तो आपको यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अभी स्पेशल डिस्काउंट इस पे चल रहा है, तो काफ़ी कम प्राइस में आप पूरे कोर्स को अवेल कर सकते हैं। चलिए हमारा जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करते हैं। Stock Split के बारे में जानते हैं। जैसा कि स्प्लिट का मतलब आप लोग जानते हैं, स्प्लिट का मतलब होता है बांटना। क्लियर होगी बात? अलग अलग पार्ट में बांटना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कहता हूँ एक ब्रिक है, इस ब्रिक को मुझे स्प्लिट करना है, तो मैं इसके अलग अलग पार्ट यहाँ पे कर सकता हूँ। तो मतलब क्या किया मैंने, इसको अलग अलग पार्ट में बांट दिया। एक ब्रिक थे उसके चार पार्ट मैंने कर दिए, चार भागों में मैंने उसको स्प्लिट कर दिया है। यही कंसेप्ट इसके अंदर चलता है, Corporate Accounting के अंदर चलता है ये कंसेप्ट। और इसके अलावा हम इसके अंदर बोनस शेयर के साथ में भी इसकी कंपैरिजन करेंगे, सो that कि आपको कोई कंफ्यूजन इसके अंदर ना रहे। आइए शुरू करते हैं। और यहाँ पे जैसा बोला गया है, देखिए, the stock split is a multiplying और dividing of a company's outstanding share count that doesn't change its overall value और वैल्यू और कैपिटलाइजेशन। यानी कि यहाँ पे देखिए Stock Split हमारा क्या होता है, दो तरीके का होता है, बाद में हम डिस्कस करेंगे। ये आपका फॉरवर्ड भी होता है, ये बैकवर्ड भी होता है, लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड की सिचुएशन आती है। अब मल्टीप्लाई करने का क्या मतलब है, मल्टीप्लाई और डिवाइड का मतलब है अगर आप फॉरवर्ड स्प्लिट करेंगे तो उस केस में आपके शेयर बढ़ेंगे, शेयर बढ़ेंगे तो मल्टीप्लाई होगा, अगर बैकवर्ड में आएंगे तो आपका घटेगा। तो इस केस में देखेंगे अभी एग्जांपल्स के थ्रू। यहाँ पे समझिए, if a company doubles its shares count by giving investor some additional one additional share of the stock for every share they own. यहाँ पे बोला गया है जितने भी शेयर ऑन किए गए हैं, मतलब जो सिंगल शेयर एक ऑन किया गया है किसी कंपनी का, उसकी अपेक्षा आपको डबल शेयर यहाँ पे मिल रहा है। तो इस केस में क्या होगा, देखिए फॉर एग्जांपल आपने चार, किसी कंपनी के चार शेयर हेल्ड किए हैं और हर एक शेयर पे डबल स्प्लिट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं चार शेयर पे एट शेयर आपके बन जाएंगे, डबल आपके शेयर यहाँ पे हो जाएंगे। यही चीज यहाँ पे बोली गई है। यहाँ पे share holder will own twice as many shares of the stock, जितने शेयर्स उसके पास है उसके डबल अब वो ओन करेगा। आपके डीमैट अकाउंट के अंदर बेसिकली चार के बदले आठ शेयर यहाँ पे शो करेगा। However the overall value of all outstanding share will not change. अब यहाँ पे बोला गया है जो आपकी ओवरऑल वैल्यू ऑफ शेयर्स हैं वो यहाँ पे चेंज नहीं होगी, मतलब कैपिटलाइजेशन वैल्यू आपकी यहाँ पे चेंज नहीं होगी। अब क्या है वो वैल्यू, कैसे वो चेंज नहीं होगी, उसको एक छोटे से एग्जांपल से मैं समझाता हूं आपको।
इसके बाद अभी और हम लोग कंपैरिजन पे भी चलेंगे, अच्छे से चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं एक बेसिक एग्जांपल से। मान लिए जाए आपने किसी कंपनी के टेन शेयर को हेल्ड किए हैं और टेन शेयर हेल्ड किए हैं और एक शेयर का प्राइस आपके पास में कितना रुपीज़ है? हंड्रेड रुपीज़ एक शेयर का प्राइस है। तो टोटल आपके पास में वन थाउज़ेंड रुपीज़ के शेयर यहाँ पे हो जाते हैं। क्लियर हो गई बात, क्योंकि हंड्रेड का एक है और टेन रुपीज़ का आपका एक शेयर है तो टेन वन थाउज़ेंड की टोटल आपकी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हो जाती है। ये वैल्यू आपकी क्या है? इन्वेस्टेड वैल्यू है। ये इन्वेस्टेड वैल्यू हो गई। अब कंपनी क्या करती है? कंपनी कहती है कि हम डबल स्प्लिट करेंगे। जितना एक शेयर के बेस पे हम डबल शेयर यहाँ पे स्प्लिट कर रहे हैं मतलब एक शेयर हेल्ड किया तो उसका डबल हो जाएगा। मींस यहाँ पे ट्वेंटी शेयर्स आपके डीमेट में आप शो करेगा। क्लियर है बात? सिंपल से कंसेप्ट है कि आपके स्टॉक को डबल कर दिया गया है। और स्टॉक डबल कर दिया गया तो आप कहेंगे, सर, इसके अंदर हमारे पास में ट्वेंटी शेयर अब हो गए हैं और हंड्रेड रुपए का एक शेयर है तो अब हमारी जो वैल्यू है इन्वेस्टमेंट की वो टू थाउज़ेंड रुपीज़ होने, हो जानी चाहिए। मीन्स कंपनी वाले बेवकूफ़ हैं और हम लोग होशियार हैं, एक हज़ार के बदले फ्री के हमने दो हज़ार कमा लिया। क्या ऐसा होगा? नहीं, ऐसा नहीं होगा। कंपनी वाले ऐसे तो लुट जाएँगे, बर्बाद हो जाएँगे, रोड पे आ जाएँगे, ऐसा क्यों करेंगे वो? तो इस केस में बोला गया है ये एक हज़ार की जो वैल्यू है ना वो चेंज नहीं होगी, ये अनचेंज्ड वैल्यू है। यहाँ पे चेंज कौन सी वैल्यू होगी फिर? शेयर तो आपके बढ़ गया, तो आप करेंगे क्या? इस प्राइस को जो कि हंड्रेड रुपीज पर शेयर का प्राइस था ना, इसको हम तोड़ देंगे अकॉर्डिंगली, प्रोपोर्शन में तोड़ देंगे, क्योंकि डबल किया है तो अब इसका प्राइस यहाँ पे हम डिवाइड कर देंगे टू से और फिफ्टी इसका प्राइस हो जाएगा और जो नेट वैल्यू है अभी भी वन थाउज़ेंड ही रहेगी। क्लियर होगी बात? दोबारा से मैं आपको बता रहा हूं, जैसे मैंने आपसे बोला दस, दस रुपए का एक शेयर है, सॉरी दस शेयर आपने हेल्ड किए हैं, ये हेल्ड शेयर आपके पास में है जितने की आपके डीमेट में है, और सौ रुपए का आपका, सौ रुपए का एक शेयर आपका है। टोटल आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है यहाँ पे वन थाउज़ेंड रुपीज की आफ्टर स्प्लिट। इस, ये स्प्लिट करने से पहले का सिनेरियो है, ये है बिफोर, ठीक है। और आफ्टर स्प्लिट हम लोग अगर बात करते हैं तो यहाँ पे क्या कर दिया है, डबल कर दिया है, यानी कि वन एडिशनल स्टॉक आपको यहाँ पे ऑफर किया गया कंपनी ने स्प्लिट के तौर पे। तो उस केस में आपके पास में अब टोटल ट्वेंटी शेयर्स हो जाएँगे और कितने रुपए का होगा, एक शेयर पचास रुपए का हो जाएगा, क्योंकि यह हंड्रेड का एक शेयर था, लेकिन हमने स्टॉक को स्प्लिट किया है हाफ रेट में, डबल किया है तो वहां पे मल्टीप्लाई होगा, यहाँ पे लिखा भी हुआ देखिए मल्टीप्लाइंग या फिर डिवाइडिंग, तो इसकी जो फेस वैल्यू है ना वो भी यहाँ पे आधी हो जाएगी, तो ये 50 का एक हो जाएगा। इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो ओवरऑल जो कैपिटलाइजेशन वैल्यू है 1000 will be remains 1000। तो ये बात इसके अंदर की जाती है Stock Split के अंदर। क्लियर है? बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको आ गई होगी। अब ये किया क्यों जाता है, इसके बहुत सारे रीजन है Stock Split करने के। तो एक रीजन इसके अंदर ये भी होता है कि जैसे आपको मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूं, खुद से आपसे क्वेश्चन एक पूछता हूं मैं कि अगर एक प्राइस जो शेयर है एक शेयर है उसका प्राइस आपको दिख रहा है यहाँ पे, आपने चेक किया शेयर का प्राइस आपके पास में है फाइव थाउजेंड रुपीज होता है। बहुत सारे शेयर्स के ऐसे प्राइस भी हैं जिनके अच्छे खासी यहाँ पे मार्केट में गुडविल है। तो फाइव थाउजेंड पर शेयर का प्राइस है और इसकी अपेक्षा इसी तरह की सेक्टर की एक कंपनी है जिसका प्राइस आपको फाइव हंड्रेड पर शेयर यहाँ पे दिख रहा है। दोनों के फाइनेंशियल आपने चेक किए तो वो काफी स्ट्रांग है दोनों के फाइनेंशियल। तो कौन से शेयर्स को मैक्सिमम जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पे होल्ड करेगी, आपका आंसर होगा 500 वाला एज यूजुअल, क्योंकि आप लोग भी 500 वाले पे ज्यादा फोकस करोगे क्योंकि ये हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता इसके प्राइस को, पांच, पांच हजार वाले प्राइस को। ये वही लोग अफोर्ड कर सकते हैं जिनके पास काफी पैसा है इन्वेस्टमेंट के लिए, तो वो लोग इस पे पैसा लगाएंगे। तो इसी वजह से कंपनी जब क्या करती है, मास कम्युनिकेशन मतलब मास डेटा यहाँ पे, अ, स्प्रेड करना चाहती है अपने शेयर्स को मास के बीच में, तो कहीं ना कहीं ज्यादा पब्लिक को अट्रैक्ट करने के लिए अपने शेयर्स के प्राइस को कम कर देती है, और वो होता है किससे, Stock Split से। तो ये जो हमने प्राइस कम किया है इसका, हमने जैसे स्प्लिट किया तो स्प्लिट में आपके शेयर्स की वैल्यू उतनी ही रहती है, लेकिन नंबर ऑफ the share आपके बढ़ जाते हैं और साथ में फेस वैल्यू आपकी उसी प्रपोर्शन में यहाँ पे डिवाइड हो जाती है। क्लियर हो गई, बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी मैंने बना दी है। अब आगे बढ़ते हैं। अब दो तरीके का इसके अंदर स्प्लिट होता है, जैसा मैंने आपको कहा एक फॉरवर्ड स्प्लिट होगा और एक आपका बैकवर्ड स्प्लिट होता है। फॉरवर्ड स्प्लिट का मतलब क्या होता है, जैसे अभी हमने जो एग्जांपल समझा वो फॉरवर्ड स्प्लिट का था। फॉरवर्ड के अंदर हम लोग क्या बात कर रहे हैं, अभी before scenario, before split scenario की बात करेंगे और उसके बाद आफ्टर स्प्लिट सिनेरियो की बात करेंगे। तो the most common type of the stock split is the forward split. सबसे ज्यादा फॉरवर्ड स्प्लिट ही होती है जिसके अंदर आपके पास में जो फेस वैल्यू है ना वो यहाँ पे कम हो जाता है और इसके अंदर जो शेयर्स होते हैं, नंबर ऑफ शेयर्स, वो यहाँ पे बढ़ जाते हैं। किसके अंदर, फॉरवर्ड Stock Split के अंदर। Which means a company increases its shares count by issuing new shares to existing investors. इसके अंदर नए शेयर इश्यू किए जाते हैं एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को। अब नए शेयर्स का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे आपके पब्लिक को आईपीओ इश्यू किया उसके थ्रू यहाँ पे शेयर्स इश्यू हुए, नहीं, ये चीज गलत है। उसके अंदर तो फिर आपकी कैपिटलाइजेशन भी तो बढ़ेगी। यहाँ पे सिर्फ क्या है, आपके शेयर्स को अलग-अलग भागों में तोड़ा जा रहा है, जिसके अंदर आप देख रहे हैं फेस वैल्यू को भी तोड़ा जा रहा है। क्लियर होगी बात। एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है A three for one forward, three for one forward का मतलब क्या है, split means that if you own ten share of the company X Y Z before it split, अगर three by three for one यहाँ पे एक स्प्लिट होता है कंपनी का, फॉरवर्ड स्प्लिट देखने को मिलता है, तो उस केस में अगर आपने कंपनी के दस शेयर ऑन किए थे तो आफ्टर स्प्लिट वो आपके तीस शेयर बन जाएंगे, जैसा मैंने एग्जांपल में आपको बताया था।
ठीक है बात? तो ये बेसिक चीज़ है। After the stock split took effect however the overall overall value of the investment will not change. यहाँ पे बोला गया सीधी सी बात, ओवरऑल इन्वेस्टमेंट वैल्यू आपकी चेंज नहीं होगी। क्यों चेंज होगी आपकी वैल्यू? क्योंकि जितना इन्वेस्ट किया है उतना ही तो कंपनी लाइबल है आपको पे करने के लिए, उससे ज्यादा फ्री का पैसा कंपनी आपको क्यों देगी? ठीक है बात? तो यहाँ पे ये है, सो ये forward split result in more outstanding shares but a lower price for each share. ये मैंने आपको समझा ही दिया। इसके अंदर आपके सीएस तो क्या सीएस बढ़ते हैं बट फेस वैल्यू सीएस की कम हो जाती है, सीएस का प्राइस इसके अंदर कम हो जाता है। No net gain no net loss in company's overall market value. Market value में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, कोई आपको प्रॉफिट नहीं हुआ, आपको कोई यहाँ पे लॉस नहीं हुआ। ठीक है, अब इसका अपोजिट हमारे पास आता है जिसको रिवर्स या बैकवर्ड Stock Split यहाँ पे बोला जाता है। रिवर्स Stock Split के अंदर क्या होता है, there is another type of the stock split known as the reverse split that works in a opposite way. सीधा सा है, जो पहले हमने किया ना उसका अपोजिट कर देना है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे थर्टी सी एस ऑन किए हैं, ठीक है, अब ये आपके किसके थे, फॉरवर्ड स्प्लिट के थे। अब कंपनी बैकवर्ड स्प्लिट करना चाह रही है। बैकवर्ड स्प्लिट करने का क्या मतलब होता है कि कंपनी कहीं ना कहीं इस पेनी स्टॉक बनने के केस पे आ गई है। पेनी स्टॉक आप लोग समझते हैं जिसका प्राइस बहुत कम होता है, और धीरे-धीरे क्या होता है ना, जो पेनी स्टॉक का प्राइस बहुत कम होने लगता है, बहुत कम होने लगता है, तो फिर सेबी कुछ टाइम के बाद उस कंपनी के सीएस को डीलिस्टेड कर देती है। तो ये डीलिस्टेड का मतलब क्या है कि वो ट्रेडिंग से बाहर हो जाएँगे उस शेयर। तो इसीलिए क्या करना पड़ता है, रिवर्स Stock Split भी किया जा सकता है। जैसे कहने का मतलब सौ रुपए का शेयर था, आपने उसको क्या कर लिया एक तरीके से Stock Split के थ्रू दस रुपए का एक शेयर हो गया अभी। तो धीरे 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 आपके स्टॉक का प्राइस मार्केट की, अ, कंपैरिजन में गिरने लगा और दो से तीन रुपया हो गया, क्योंकि अकॉर्डिंगली चलता है मार्केट के अंदर। तो इस केस में आप क्या करेंगे, फिर से आपको रिवर्स Stock Split पे जाना पड़ेगा, अदरवाइज यहाँ पे चीजें फिर खराब हो जाएँगी। इससे नीचे गिर गया, फिर धीरे धीरे सेबी इस पे नजर डालेगा और डीलिस्टिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए यहाँ पे जितने भी शेयर हैं, जैसे अब आपने थर्टी शेयर्स यहाँ पे थे, इसको आपने ऑन किया था बेसिकली, जिसका प्राइस आपका पांच रुपए था, फिर इसको CS number of the CS कम हो जाएँगे, इसका प्राइस बढ़ जाएगा। जैसे कहने का मतलब क्या है कि अगर आप इसको डबल करेंगे तो अब आपके पास में नंबर ऑफ शेयर फिफ्टीन हो जाएँगे और प्राइस आपका टेन हो जाएगा। जैसे पहले आपके पास में थर्टी शेयर्स थे, अब वो घट के आपके पास में फिफ्टीन हो जाएँगे क्योंकि दो से आपने डिवाइड किया है। और सीधी सी बात है, अगर आपका पांच रुपए फेस वैल्यू था तो अब दस रुपए सीएस की वैल्यू हो जाएगी। किसके बाद? ये रिवर्स, रिवर्स Stock Split के बाद। यही चीज यहाँ पे बोला गया है। एग्जाम्पल के लिए समझिए, one four three reverse split अगर किया जाए तो उस केस में क्या होगा, one that replaced every three shares owned by the company's investor with a single share of the stock. समझ गई बात को? So if you own thirty share of a company, अगर आपने तीस शेयर किसी कंपनी के होल्ड किए हैं तो उस केस में, आ, क्या होगा, such a reverse stock went into effect would own ten shares. अब आपको कितने मिलेंगे, दस शेयर आपको मिलेंगे।
तीस शेयर आपने हेल्ड किए थे, ये बिफोर स्प्लिट था। इस केस में आप रिवर्स Stock Split के थ्रू ये आपके दस शेयर में कन्वर्ट हो, हो जाएँगे यहाँ पे, ये और ये बात यहाँ पे की गई है। ठीक है बात। और दूसरी तरफ जो आपका प्राइस है शेयर का वो यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। वो तो ये मैकेनिज्म ऑटोमेटिकली काम करेगा, वो चीज आप समझ गए होंगे। तो ये यहाँ पे इस तरीके से काम करता है, जो बैकवर्ड स्प्लिट है और रिवर्स Stock Split है, या for sorry forward stock split है और आपका रिवर्स Stock Split है, ये इसके दो टाइप होते हैं। I think concept building आपकी हो रही है। अब थोड़ा सा इसको समझते हैं कि Stock Split क्यों किया जाता है। सबसे पहले देखिए, to make the stock more affordable, जैसा मैंने आपसे कहा कि ज्यादा लोग उसको अफोर्ड कर पाए, ज्यादा लोग उसको बाई कर पाए, ये चीज यहाँ पे देखी जाती है। For the small retail investors thus high investors base, ज्यादा इन्वेस्टर्स का अगर बेस बनाना है, हाई मास में आपको अपने कैपिटल को यहाँ पे फ्लो करना है, तो उस केस में कहीं ना कहीं प्राइस आपका अफोर्डेबल होना चाहिए। और अफोर्डेबल प्राइस बनाने के लिए कहीं ना कहीं आपको Stock Split पे जाना पड़ सकता है अगर आपकी काफी वैल्यू बढ़ गई है आपके स्टॉक। ठीक है, दूसरा है to enhance the liquidity in the market, अगर मार्केट के अंदर लिक्विडिटी चाहिए तो भी Stock Split यहाँ पे किया जाता है। ठीक होगी बात। अब इंपैक्ट क्या होता है हमारे Stock Split का? इंपैक्ट देखिए, पहली चीज मार्केट कैपिटलाइजेशन में क्या कोई चेंज होगा? अभी थोड़ी देर पहले ही तो डिस्कस किया है, कोई भी चेंज इसके अंदर नहीं होगा, रिमेन्स ऑलवेज सेम। दूसरा, demand for stock, demand for stock increase नहीं होगा क्या? पहले जिसका प्राइस आपका टू थाउजेंड रुपीज था शेयर का, अब वो शेयर का प्राइस गिर के टू हंड्रेड रुपीज या फाइव हंड्रेड रुपीज हो गया, तो ऑब्वियसली इसकी डिमांड क्या हो गई, इंक्रीज करेगी। तीसरा है शेयर प्राइस, शेयर प्राइस क्या होगा, फर्स्ट डिक्रीज करेगा post split, then increase with the increase in demand for stock. अब ये मैकेनिज्म तो आपको पता ही है डिमांड एंड सप्लाई का, पहले इसका प्राइस गिरेगा जब हम लोग इसको स्प्लिट करेंगे, सीधी सी बात है ना। हमने स्प्लिट किया तो मतलब प्राइस क्या गिरेगा पहले, और उसके बाद जैसे इसकी डिमांड बढ़ने लगेगी मार्केट के अंदर, फिर ये इंक्रीज करने लगेगा, क्योंकि इसके अंदर डिमांड बढ़ जाएगी, सप्लाई लिमिटेड है, तो ऑब्वियस है कि आपके स्टॉक का प्राइस इंक्रीज करेगा। तीसरी बात करें, नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स इसके अंदर इंक्रीज हो जाएँगे। आउटस्टैंडिंग शेयर का मतलब जो शेयर हेल्ड किए गए हैं उन शेयर्स की यहाँ पे बात हो रही है, तो आउटस्टैंडिंग शेयर्स इंक्रीज होंगे, ये मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया है। अर्निंग पर शेयर क्या यहाँ पे इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा? तो डिक्रीज होगा, क्योंकि शेयर्स की बेसिकली हम लोग यहाँ पे फेस वैल्यू कम हो गई है, और इसके अंदर डिविडेंड भी आपका डिक्रीज होगा, क्योंकि जैसे जैसे जो एक पूरा शेयर्स आपका था वो दो भागों में बढ़ गया, तो उसी हिसाब से आपकी अर्निंग भी कम हो जाएगी, आपके डिविडेंड का रेट भी कम हो जाएगा। ठीक है बात। तो यहाँ पे ये बात होती है, ये है आपका impact of stock split. Clear? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं, एक आपका होता है बोनस शेयर और एक आपका होता है Stock Split. दोनों आपका सिमिलर टाइप के होते हैं, बट दोनों में डिफरेंस काफी होता है।
समझते हैं पहले बोनस शेयर क्या होता है। Meaning a bonus issue is an additional share given to existing share holder free of cost. यहाँ पे एडिशनल शेयर देने की बात की जा रही है फ्री ऑफ कॉस्ट, किसको? जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं उनको। और यहाँ पे Stock Split पे Stock Split divides the existing outstanding shares of the company into two और मोर शेयर्स। अब यहाँ पे डिवीजन की बात हो रही है, तोड़ने की बात हो रही है। यहाँ पे तो आपको एक्स्ट्रा शेयर मिलेंगे बोनस के तौर पे, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा है, जितने हैं उनको ही हम लोग बढ़ा रहे हैं नंबर को। दूसरा बेनिफिट की बात करें, bonus issues are benefiting only existing share holder. अगर हम बेनिफिट की बात करें तो बोनस शेयर हमेशा एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को दिए जाते हैं, जबकि Stock Split आपका किसको, आप एग्जिस्टिंग को भी दे सकते हैं और पोटेंशियल इन्वेस्टर दोनों को यहाँ पे इसका फायदा हो सकता है। एग्जाम्पल की बात करें, four A four is to one bonus issue, share holder will receive four share free for every one share held. यहाँ पे अगर आपका रेशियो है फोर इज टू वन का, तो सीधी सी बात इसके अंदर ये है, बोनस इश्यू के अंदर क्या होगा, जितने भी आपके शेयर्स बेसिकली एक आपने जितने भी शेयर्स यहाँ पे हेल्ड किए हैं, चार से आपको एक शेयर पे बेसिकली चार शेयर यहाँ पे मिलेंगे। अब यहाँ पे देखिए मैं इन दोनों का रेशियो एक बार डिफाइन करता हूँ, इस चीज पे काफी कंफ्यूजन होता है, इस चीज को पहले क्लियर करते हैं फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे रेशियो की बात करें तो four is to one for example मैंने ये लिख दिया है। अब ये जो रेशियो होता है आपको पता है फोर इज टू वन पढ़ा जाता है, लेकिन ये बोनस शेयर के केस में अलग तरीके से इंटरप्रेट होगा और आपका Stock Split के केस में अलग तरीके से इंटरप्रेट होगा। कैसे इंटरप्रेट होगा? बोनस शेयर के केस में मैं एक दूसरी पेन यूज कर लेता हूं। हाँ, बोनस शेयर के केस में ये जो बाद वाला नंबर है ये होता है ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल शेयर आपका, और ये होता है आफ्टर बोनस शेयर, ये आपको मिलेगा यहाँ पे। मतलब एक शेयर के बदले में आपको चार शेयर मिलेंगे, ये बात यहाँ पे चल रही है। अगर इसी चीज को मैं इंटरप्रेट दूसरे तरीके से यानी कि Stock Split के थ्रू करता हूं, मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूं, तो इसका मतलब यहाँ पे ये है जिसने चार शेयर यहाँ पे, ये आपका ओरिजिनल हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ये वाला ओरिजिनल हो जाएगा। जिसके पास चार शेयर है बेसिकली उसका यहाँ पे एक एक्स्ट्रा शेयर बेसिकली उसको एक एक्स्ट्रा शेयर में तोड़ दिया जाएगा। ज्यादा अप्रोप्रिएट एग्जांपल की बात करो फोर इस टू टू कर दो तो ज्यादा अप्रोप्रिएट है, क्योंकि यहाँ पे जिसके चार शेयर है, चार शेयर के को आपने यहाँ पे दो डबल कर दिया उसका, तो अब वो आठ हो जाएँगे, ठीक है। फोर इस टू टू का मतलब हो गया पहले चार थे, आपने उसको डबल कर दिया है Stock Split में, तो आपके पास अब आठ शेयर यहाँ पे हो जाएँगे। लेकिन यही चीज यहाँ इंटरप्रेट की हमने, तो ऑब्वियस है कि पहले ये जो शेयर है जो ये आपका वन दिख रहा है ये ओरिजिनल पार्ट है और ये फोर जो है आपका आफ्टर बोनस इश्यू है। ठीक है, तो ये चीज आपने अच्छे से यहाँ पे ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे यही चीज एक्सप्लेन की गई है। और Stock Split के अंदर बात करें, in a Stock Split in the one is to two ratio for every one share, यानी कि Stock Split के अंदर क्या बोला, every one share held it will become two shares for every hundred share held, share count will become two hundred share. अब यहाँ पे देखिए जो ये वन है ना, ये ओरिजिनल है, जिसने एक शेयर हेल्ड किया है उसको यहाँ पे अब दो शेयर बन जाएँगे उसके, और जिसने यहाँ पे टोटल हंड्रेड शेयर हेल्ड किए हैं तो अब दो सौ शेयर हो जाएँगे टोटल। समझ गए मेरी बात को? तो ये Stock Split के अंदर होता है। फिर फेस वैल्यू की बात करते हैं तो बोनस शेयर के अंदर फेस वैल्यू के अंदर कोई भी चेंज नहीं होता है, ये बात समझनी है आपको। कैसे चेंज नहीं होता अभी मैं एक्सप्लेन करूँगा उस चीज को एक एग्जांपल के थ्रू, लेकिन फिलहाल के लिए इसके अंदर कोई चेंज नहीं होता। जबकि Stock Split में मैंने आपको समझा दिया फेस वैल्यू आपकी कम हो जाएगी, reduces in the same ratio. Last one company rationale की बात करें तो यहाँ पे आपके पास में the bonus issue is an alternative to dividend and giving away accumulated reserve. जब हम लोग किसी साल क्या करते हैं ना, डिविडेंड का पेमेंट नहीं करते हैं, तो डिविडेंड का पेमेंट नहीं करने के बजाय हम बोनस शेयर भी इश्यू कर सकते हैं एक अल्टरनेटिव के तौर पे। लेकिन Stock Split के केस में क्या होता है, helps to increase share liquidity, reduce share price and make it affordable for the more share holders. ये हमने ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। तो ये दो डिफरेंसेस आपको समझ में आने चाहिए किसके बीच में, बोनस और Stock Split के केस में। आइए अब यहाँ पे हम लोग एक्चुअल जो चीज है उसको समझते हैं और इससे आपके जितने रहे थे कॉन्सेप्ट थे सारे क्लियर हो जाएँगे, I am sure. Example है यहाँ पे, ध्यान से देखना है, ये स्टॉक प्राइस है, स्टॉक प्राइस हंड्रेड दिया गया है, ये आपका आफ्टर बोनस इश्यू है वन इस टू वन का, और यहाँ पे ये आफ्टर Stock Split है वन इस टू टू का। क्लियर होगी बात। फेस वैल्यू हंड्रेड है, ठीक है, और स्टॉक प्राइस और फेस वैल्यू टेन है, और आउटस्टैंडिंग शेयर कितने हैं, वन लैक्स के शेयर है टोटल, और मार्केट कैपिटलाइजेशन मल्टीप्लाई कर देंगे तो टेन लैक्स आपका आ जाएगा। सीधी सी बात है, हम लोग इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास में मार्केट कैपिटलाइजेशन आ जाती है, आपको पता ही है, और रिजर्व्स इसके अंदर टू लैक्स के हैं। ठीक है बात, इतनी इंफॉर्मेशन आपको गिवन है। अब अगर हम आफ्टर बोनस इश्यू की बात कर रहे हैं, मतलब जिसने एक शेयर हेल्ड किया है उसको एक एडिशनल शेयर और दिया गया है, मीन जिसके पास एक शेयर था अब उसके पास दो शेयर हो जाएँगे, किसके तहत, बोनस इश्यू के तहत। तो यहाँ पे अगर बात करें स्टॉक प्राइस कितना हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा, क्योंकि पहले आपके पास में, क्योंकि आपने दो पार्ट कर, दो शेयर्स हो गए ना बोनस इश्यू के अंदर आपके पास में दो पार्ट हो गए अब, तो यहाँ पे जो बेसिकली ये है फिफ्टी हो जाएगा प्राइस। और फेस वैल्यू की बात करें, फेस वैल्यू इसके अंदर चेंज नहीं होगी, ठीक है। और अगर इसके अंदर बात की जाए आउटस्टैंडिंग शेयर की, तो आउटस्टैंडिंग शेयर आपके पास में दो लाख हो जाएँगे।
अब शेयर कैसे बढ़ेंगे अभी मैं बताऊँगा आपको। और मार्केट कैपिटलाइजेशन सेम रहेगा इसके अंदर और रिजर्व्स घट के आपके पास में एक लाख का बच जाएगा। ये बात थी, पहले इसको देख लीजिए फिर एक्सप्लेन करूँगा। उसके बाद आफ्टर Stock Split पे आते हैं तो Stock Split के अंदर 50 जो रहेगी आपकी वो यहाँ पे किसकी प्राइस स्टॉक प्राइस रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कम हो गया। और उसके अलावा फेस वैल्यू की बात करें वो भी यहाँ पे कम हो गया, आधा हो गया है। और उसके बाद बात करें आउटस्टैंडिंग जो शेयर्स हैं उसकी, तो आउटस्टैंडिंग शेयर भी सेम है, मार्केट कैप भी आपका सेम रहेगा, रिजर्व भी आपका सेम रहेगा। चेंजेस कहाँ पे देखने को मिला, चेंजेस की बात हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो चेंजेस अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको चेंजेस दिखेगा, कहाँ पे, एक सेकेंड, ये आपको चेंज दिखेगा। देखिए यहाँ पे जो है ना फेस वैल्यू सेम है। अगर फेस वैल्यू सेम है, दस रुपए का एक शेयर था और आउटस्टैंडिंग शेयर बेसिकली एक लाख के थे, तो एक ही लाख तो होना चाहिए था ना ये। ये आप देखिए यहाँ पे एक लाख है ना, ये एक लाख है, ये एक लाख का टोटल है, तो ये आपका बेसिकली यहाँ पे दस रुपए का एक था और एक लाख ये था, तो आपका यहाँ पे टेन लाख तो आना चाहिए था। ये टेन लाख आए, यहाँ पे टू थाउजेंड टू लैक्स है, तो ये ट्वेंटी लैक्स क्यों नहीं आया? क्वेश्चन मेरा ये है कि हम लोग जब निकालते हैं क्या चीज, मार्केट कैपिटलाइजेशन निकालते हैं, तो मल्टीप्लाई करते हैं फेस वैल्यू और आउटस्टैंडिंग शेयर को। तो अगर आप आउटस्टैंडिंग और फेस वैल्यू को यहाँ पे शेयर करेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास में यहाँ पे आना चाहिए था ट्वेंटी लैक्स की अमाउंट, लेकिन यहाँ पे टेन लैक्स की अमाउंट क्यों आई है? इसका मतलब ये है कि टेन लैक्स आपने कहीं और से रिलीज किए हैं बोनस शेयर्स के लिए, और वो टेन लैक्स आपने कहाँ से रिलीज किए हैं? देखिए इसका बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि आपने रिजर्व में से लिए हैं। आपने जो वन लैक्स है, टेन लैक्स नहीं, वन लैक्स जो है आपने इसके अंदर से लिए हैं, तो बचा कितना, वन लैक्स यहाँ बच गया। और जो यहाँ पे कम हुआ, ये जो वन लैक्स यहाँ पे कम हुआ वो आपने यहाँ पे डाल दिया, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे आउटस्टैंडिंग शेयर्स पहले से आपके पास में वन लैक्स थे। अब आउटस्टैंडिंग शेयर क्योंकि एक्स्ट्रा शेयर मिले हैं ना, आउटस्टैंडिंग शेयर इसके अंदर चेंज, यहाँ पे तो चेंज आपके हो जाएँगे। किसकी वजह से हुए चेंज यहाँ पे? क्योंकि आपका यहाँ पे प्राइस भी तो कम हो गया, लेकिन यहाँ पे तो प्राइस सेम है, फिर भी आपके आउटस्टैंडिंग शेयर कैसे बढ़ गए? तो आउटस्टैंडिंग शेयर ऐसे बढ़ गए क्योंकि आपने रिजर्व में से ये जो वन लैक्स के शेयर हैं वो यहाँ पे इश्यू किए हैं, that's why अब आउटस्टैंडिंग शेयर दो लाख के हो गए हैं। दोबारा मैं एक बार फाइनल टच आपको दे रहा हूं उसके अंदर, इसको समझिए अच्छे से कि हमने क्या किया था। After stock split, stock split के अंदर तो हमारा मार्केट प्राइस, स्टॉक प्राइस जो है वो यहाँ पे 50 था, क्योंकि इसके अंदर डबल की बात की गई है, basically one is to two की बात की गई है, और इसके अंदर बोला गया है कि जिसके पास एक, एक स्टॉक है उसके बाद दो हो जाएँगे। और इसी तरीके से इसके अंदर बोला गया है आफ्टर बोनस के अंदर भी बोला गया है जिसके पास एक था एक उसको एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब दो टोटल यहाँ पे हो जाएँगे। तो यहाँ पे स्टॉक प्राइस दोनों में घट के आपका 50 हो जाएगा, ये भी 50 हो गया, ये भी 50 हो गया, सीधी सी बात है क्योंकि डबल आपके शेयर हो गए हैं।
और इस केस में फेस वैल्यू यहाँ पे सेम ही रह गया है, फेस वैल्यू यहाँ पे सेम रह गई है, लेकिन यहाँ पे फेस वैल्यू कम हो गई है, क्योंकि आपको पता है आधी हो जाती है Stock Split के अंदर। तो यहाँ पे जब फेस वैल्यू सेम है तो फिर आपका कैप, मार्केट कैप इसके अंदर सेम, ये दो लाख कैसे आएगा? यहाँ पे तो दो लाख ठीक है, यहाँ पे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे दो लाख कैसे आएगा? तो उसके लिए कहीं ना कहीं ये आपका जो रिजर्व्स हैं, रिजर्व में से जितना आपने एक्स्ट्रा शेयर इश्यू किए हैं वो पैसा यहाँ पे आएगा, तब जाके आपका यहाँ पे क्या बनता है, वन लैक्स ऐड होगा, और वन लैक्स यहाँ से कम हो गया तो वन लाख यहाँ बच गया है, और जो मार्केट कैप है वो दोनों के अंदर सेम रहने वाली है। तो ये कंसेप्ट रहता है हमारा Stock Split और बोनस इश्यू का। और इसके अलावा एक और चीज आपके दिमाग में आ रहा होगा कि अगर हम इसके अंदर मार्केट कैप की इसके अंदर बात कर रहे हैं तो आप कह रहे होंगे कि हम लोग इसके अंदर क्या कर सकते हैं। अगर ये आपका देखिए ट्वेंटी लैक्स हो जाता, अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन आपका इसके अंदर ट्वेंटी लैक्स हो सकता था, लेकिन ट्वेंटी लैक्स के बजाय वो टेन ही लैक्स का। तो इसके अंदर तो हम नए शेयर इश्यू कर ही नहीं रहे। बोनस शेयर के अंदर आपको पता है हम लोग नए शेयर्स को इश्यू नहीं करते। तो इस केस में जो नए शेयर्स की वैल्यू है, मतलब जो नए शेयर इश्यू करके हम लोग इसके अंदर कंपनसेशन करते, वो हम यहाँ पे निकालेंगे रिजर्व से, इसीलिए ये यहाँ पे कंपनसेट किया गया है थ्रू रिजर्व्स। तो ये चीज आपको समझनी है और इसके अंदर फेस वैल्यू आपकी चेंज नहीं होगी। और यहाँ पे तो सीधी सी बात है, आपको बोल दिया डबल, तो एक लाख शेयर्स थे उसके दो लाख हो गए, और सीधी सी बात है जो फेस वैल्यू थी दस रुपए थी, सीधी सी आधी हो जाएगी पांच रुपए, और जो स्टॉक प्राइस था वो सौ रुपए का था, आधा हो जाएगा पचास रुपए। क्लियर हो गई बात। तो इस तरीके से हमने ये समझा आज का जो टॉपिक था इंपॉर्टेंट Stock Split और बोनस शेयर्स को। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। किसी तरह का कोई डाउट रहता कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.